हेलो फ्रेंड्स हम इस वीडियो में एनसीईआरटी बुक के geography का chapter six major landforms of the earth class six का पढ़ने जा रहे हैं। तो गाइज अब हम चैप्टर शुरू करते हैं। तो हमारे चैप्टर में देखते हैं अब क्या है। हम फ़र्स्ट पेज पे आ चुके हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि यहाँ पे एक इमेज दी हुई है। आप बता सकते हो कि ये क्या है? आप इसे कमेंट में बताना। उसके बाद फिर मैं आपको उसका आंसर बताऊँगा अगर आपका रॉन्ग होगा और अगर करेक्ट होगा तो हम आपको बता देंगे। अब मैं आपको बताता हूँ ये है क्या। ये है landforms, different type of landform. यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे है, ये है हमारी लेक्स, ये रिवर, माउथ ऑफ़ रिवर, उसके बाद उसके बाद फिर हम आते हैं ये plains, ये ट्रिब्यूटरीज, ये plateus, ये mountains, ये माउंटेन रेंजेस एक्सेट्रा। तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे दिए हुए थे, पर हमने आपको कुछ बताए हैं, आप पॉज करके और भी देख सकते हैं। तो चलिए अब इस चैप्टर को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि जो अर्थ है वहाँ पे बहुत सारे लैंड फॉर्म्स है, लिथोस्फीयर में भी और हाइड्रोस्फीयर में भी। लिथोस्फीयर लैंड होता है और हाइड्रोस्फीयर होता है वाटर। और अब देखते हैं वो बनते कैसे हैं। तो मैं अब आपको बताता हूँ, ये इसके ये इसी चैप्टर में दिया हुआ है। और मैं बता दूँ कि जो हमारे ये लैंड फॉर्म्स वो दो टाइप्स के प्रोसेस से बनता है, एक इंटरनल प्रोसेस। तो अब गाइस हम अगले पेज पे चलते हैं। तो जो दूसरा प्रोसेस था लैंडफॉर्म बनाने वाला वो था एक्सटर्नल प्रोसेस। अभी हम पीछे जाके आपको बताते हैं कि जो इंटरनल प्रोसेस होता है वो कौन सा प्रोसेस होता है। तो यहाँ पे हम पीछे आ चुके हैं। तो ये जो इंटरनल प्रोसेस है ये वो प्रोसेस होता है जिसमें जो लैंड प्लेट्स होते हैं ना, जैसे आपने पढ़ा जो अर्थक्वेक होता है तो जो जो ज़मीन के नीचे लैंड प्लेट्स होती हैं जो मूव कर रही होती हैं एक दूसरे से टकराते हैं तो अर्थक्वेक आता है। इसमें उससे थोड़ा सा अलग होता है। उसमें क्या होता है, जो लैंड प्लेट्स होती है वो थोड़ी सी बड़ी हो जाती हैं या फिर ऊपर आ जाती है तो mountains फॉर्म हो जाती हैं या हिल्स और या फिर प्लेट्यू। एक था इंटरनल प्रोसेस, दूसरा है एक्सटर्नल प्रोसेस। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, ये एक्सटर्नल प्रोसेस वो प्रोसेस होता है जिसमें plains बनते हैं रिवर्स से। तो अब यहाँ पे दिया हुआ है जो इरोजन होता है तब जो सॉइल होती है, टॉप सॉइल जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है जिसमें वेजिटेशन होती है, वो तब वो तब किसी भी नेचुरल मूविंग सब्सटेंस से रिमूव हो जाता है सॉइल से, तो उसे हम बोलते हैं इरोजन। इरोजन तो आपको वैसे भी पता था, पर मैं आप ये एक मैंने क्लियर कर दिया। अब मैं आपको बताता हूँ डिपोजिशन कैसे होता है। यही वो प्रोसेस है जिससे plains भी जो सम जो रिवर्स के बगल में जो प्लेसेस होती हैं वो फर्टाइल क्यों होती है। तो ये आपको बताता हूँ डिपोजिशन होता क्या है। आपको ये तो पता है कि जो कुछ रिवर्स होती हैं जो mountains पे होती है वो फ्रीज हो जाती है वहाँ पे ठंडे टेम्परेचर की वजह से, उसको हम बोलते हैं ग्लेशियर्स। और कभी कभी तब mountains में से जो नदी होती है वो नीचे आ रही होती है, तो जो mountains की जो फर्टाइल सॉइल है या फिर फर्टिलिटी है उसको अपने साथ ले आती है और नीचे आके उसको डिपॉजिट कर देती है साइड वाले लैंड को, और उससे वो साइड वाली लैंड फर्टाइल हो जाती है। और इसीलिए आपको मैं ये भी बता दूँ, जो इंडिया में जो गंगा रिवर है वहाँ पे उसके बगल में ही सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं इंडिया के रिवर्स के बगल, उस रिवर के बगल में। अब मैं आपको ये बता दूँ कि लैंडफॉर्म्स कितने होते हैं, तो हम पीछे वाले पेज से आपको बताते हैं कितने लैंडफॉर्म्स होते हैं। तो यहाँ पे हम पिछले पेज पे आ चुके हैं। तो लैंडफॉर्म्स होते हैं mountains, plateaus, plains, mountain ranges. उसके बाद फिर हम आएंगे हिल्स पे, उसके बाद lake, river, tributaries, distributary, trail. तो अब सीधे हम आगे चलते हैं। तो अब हम आगे आ चुके हैं। तो जो माउंटेन होता है वो एक नेचुरल लैंडफॉर्म होता है, ये सब आपको पता होगा। ये जो इंटरनल प्रोसेस होता है उससे बनता है ज़्यादातर, और ऐसे mountains इंटरनल प्रोसेस से फॉर्म्ड हो जाते हैं। अब देखिए, मैंने आपको ग्लेशियर्स बता दिया था पहले ही, तो एक और बार बता देता हूँ। कुछ mountains होते हैं जहाँ जो हमेशा ही फ्रो हमेशा ही बर्फ़ से ढके होते हैं, और वहाँ पे रिवर होती है, तो वहाँ पे अगर रिवर होती है तो वो ग्लेशियर्स में बदल जाती है फ्रीज होने के बाद। और जो ग्लेशियर होता है उसे पिघलने के लिए हॉट टेम्परेचर चाहिए, गर्म टेम्परेचर। जैसे अभी के समय में ग्लोबल वार्मिंग थोड़ी बहुत चल बढ़ रही है, तो ग्लेशियर्स पिघलने की आप न्यूज़ देख ही रहे होगे। तो अब हम चलते हैं अगले पेज पे। तो गाइज यहाँ पे हम अगले पेज पे आ चुके हैं। तो अब मैं आपको बता दूं माउंटेन रेंज क्या होते हैं। तब mountains एक लाइन में अरेंज होके या फिर थोड़ा सा अलग, जैसे आप लाइन बनाते हो ना, तब आप मान ले मेनली आप जब स्पोर्ट्स के पीरियड में जाते हो, म्यूज़िक के पीरियड में जाते हो, योगा के पीरियड में जाते हो, किसी भी आउटर पीरियड में जाते हो तो आप लाइन में जाते हो। तो वैसे ही जो mountains होते हैं वो भी मेनली जो माउंटेन रेंजेस होते हैं वो भी एक टाइप से लाइन में ही होते हैं, थोड़े अलग भी हो सकते हैं, उन्हें बोलते हैं माउंटेन रेंजेस।
और अब मैं आपको बता दूँ, जो यूरोप में माउंटेन रेंज है उसका नाम है एल्प्स। और जो आपको ये तो पता होगा एशिया में जो माउंटेन रेंज है उसका नाम है हिमालय, जो हमारे इंडिया में ही है। उसके बाद हम देखते हैं साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका में जो है वो है एंडीज, एंडीज माउंटेन रेंज। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे आपको ये मैं बताना भूल गया था, जो mountains होते हैं थ्री टाइप्स के होते हैं। है, पहला है block mountains, दूसरा है volcanic mountains और तीसरा है fold mountains होते हैं। जो हिमालय और जो एल्प्स है माउंटेन, माउंटेन रेंजेस हैं, उसके मैक्सिमम जो mountains है वो fold mountains है, जिसमें बहुत सारे पत्थर हैं और उनका जो पीक है या फिर जो टॉप है वो एकदम नीडल लाइक है। तो अब हम आते हैं block mountains में। Block mountains वो mountains होते हैं, जैसे आप यहाँ पे ये इमेज देख रहे हो ना, ये इमेज block mountains की है। इसमें क्या होता है कि तब कभी अर्थक्वेक या फिर कुछ भी आता है तो कभी-कभी होता है ना लैंड अलग हो जाती है, और कभी-कभी होता है कि कुछ लैंड ऊपर आ जाती है सरफेस से, उसी, उसी को हम बोलते हैं block माउंटेन। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हो, यहाँ पे ये जो block माउंटेन की इमेज है, इसके ऊपर ये जो ये लैंड है जिस पे ये अभी हमारा माउस का वो है, वो जो हम अभी पॉइंट कर रहे हैं हम बोलते हैं हॉर्स, और ये जो नीचे वाली ज़मीन है उसे हम बोलते हैं ग्रेबिन। आपको ये समझ में आ गया होगा। तो गाइस अब हम आते हैं volcanic mountains में। इस बुक में volcanic mountains का तो बहुत कम दिया हुआ है, पर जितना दिया हुआ है वो आपको मैं ज़रूर बताऊंगा। Volcanic mountains एक टाइप के माउंटेन होते हैं जो किसी वोल्केनिक एक्टिविटी में फॉर्म होते हैं। एग्जाम्पल किलिमंजारो एंड फूजियामा, ये जापान में, और ये जो माउंट माउंट किलिमंजारो है ये है हमारा अफ्रीका में। तो अब हमें रिवर वैलीज और टेरेसेस के बारे में दिया हुआ है। जो रिवर वैलीज और टेरेसेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा आइडियल होते हैं कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स के लिए। और जो mountains में तब हम ऊपर जाते हैं तो वहाँ पे आपको तो पता है ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और एयर पतली होती रहती है, तो हम लोग ऑक्सीजन सिलेंडर्स अपने साथ लेकर जाते हैं माउंटेनियर्स। Mountains में जो रिच वेराइटी के फ्लोरा एंड फोना होते हैं, हाँ जो फ्लोरा है उस वो प्लांट होता है और जो फोना है वो एनिमल्स होता है। और मैं आपको ये बता दूं, आपको आप माउंट एवरेस्ट है वो सबसे बड़ा सबसे बड़ा माउंटेन है इस वर्ल्ड का, पर नहीं, असलियत में उसको बोला जाता है, पर पैसिफिक ओशन के अंदर एक उससे भी बड़ा माउंटेन है ten thousand two hundred and five metres ऊँचा माउंटेन जिसका नाम है मोनाकिया, जो पैसिफिक ओशन के अंदर है, पर सी लेवल से थोड़ा सा नीचे। वो सी लेवल से नीचे, इसीलिए उसको सबसे बड़ा माउंटेन नहीं कहा जाता। उसको अंडर सी में सबसे ज़्यादा बड़ा माउंटेन बोला जाता है सी लेवल के अंदर। तो गाइस अब हम अगले पेज पे चलते हैं। ये इंफॉर्मेशन अच्छी थी। अब हम अगले पेज पे चलते हैं। तो गाइस अब हम अगले पेज पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे अब प्लेट्यूज हमारा शुरू होने वाला है। आपको ये तो पता होगा प्लेट्यूज होते क्या हैं। प्लेट्यूज एक प्रकार के हिल या फिर एक माउंटेन होते हैं जो ऊपर से बिल्कुल प्लेन होते हैं, फ्लैट। उसके बाद फिर आगे अब देखते हैं क्या दिया हुआ है। जो प्लेट्यूज होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक नॉर्मल प्लेट्यू होता है और एक होता है वोल्केनिक प्लेट्यू। जो दुनिया का जो सबसे बड़ा प्लेट्यू है उसका नाम है द तिब्बत प्लेट्यू, जो 4000 से 6000 मीटर के से 4000 से 6000 मीटर के बीच में है। जैसे वो माउंट एवरेस्ट से छोटा है पर ज़्यादा भी छोटा नहीं है वो प्लेट्यू। अब मैं आपको ये बता दूँ, इंडिया में अगर आप इंडियन हैं तो मैं आपको ये बता दूँ कि जो आ, कि जो दो प्लेट्यूज हैं इंडिया के, उनका नाम है Chota Nagpur plateau and Deccan plateau. और दुनिया में ऐसे बहुत सारे प्लेट्यू हैं, यहाँ पे भी नाम दिया हुआ है। एक है ईस्ट अफ्रीकन प्लेट्यू केनिया में और एक तंजानिया में और उगांडा। ये इतने बड़ा है कि ये इन तीनों में आता है। मेरे ख्याल से उनके बॉर्डर्स पे होगा, ये तीनों एक साथ ट्रिब्यूट करते होंगे जैसे रिवर्स करते हैं। और यहाँ पे जो आपको बता दूँ कि यहाँ पे जो डेक्कन प्लेट्यू है वो इंडिया का ओल्डेस्ट प्लेट्यू है, इंडिया का one of the oldest plateau है। और जो छोटा नागपुर प्लेट्यू है उसमें से हमें गोल्ड, कॉपर और आयरन मिलता है। मतलब गोल्ड नहीं, हमें मिलता है कॉपर, आयरन एक्सेट्रा हमें उससे मिल जाता है। गोल्ड, कॉपर मतलब गोल्ड नहीं मिलता। एक और हम एक और प्लेट्यू है, उसका नाम है उसका नाम है ईस्ट अफ्रीकन प्लेट्यू। उस वो उसके अंदर से हमें वो मिलता है, क्या नाम है, गोल्ड और डायमंड। तो गाइज अब हम अगले पेज पे चलते हैं।
तो गाइस अब हम अगले पेज पे आ चुके हैं। तो गाइस जैसा कि आप देख रहे हो कि जो प्लेट्यू जो गोल्ड और डायमंड के लिए बहुत ज़्यादा वो, उसका नाम है अफ्रीकन प्लेट्यू अफ्रीकन प्लेट्यू। तो अब हम आते हैं plains पे। plains के बारे में तो सबको पता है, हम जिस लैंड पे रहते हैं वो है plains, जो एकदम फ्लैट होती है, पूरी फ्लैट होती है। उसके बाद जो mountains होते हैं वो plains नहीं होते। तो अब मैं आपको बता दूं plains के बारे में। जो plains है वो मेनली रिवर्स से ही कुछ बहुत सारे plains बने हुए हैं। रिवर चाइना में एक रिवर है यांग, उसका नाम है यांगत्से, जो चाइना में, उसने चाइना में प्लेट plains बनाई है। और जो ब्रह्मपुत्र और गंगा है इंडिया में, उन्होंने इंडिया में plains बनाई है बहुत सारी। जो plains होती है वो बहुत फर्टाइल होती है। वहाँ पे जो ट्रांसपोर्ट का नेटवर्क होता है वो बहुत आसानी से हो जाता है, कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्शन बहुत आसानी से हो जाता है, फार्मिंग बहुत अच्छे से हो जाती है, सब कुछ बहुत अच्छे से हो जाती है plains पे बाकी लैंडफॉर्म्स के अलावा। तो गाइस अब हम अगले पेज पे चलते हैं। गाइस हम अगले पेज पे पहुंच चुके हैं। अब यहाँ पे दिया हुआ है लैंडफॉर्म्स एंड पीपल। तो यहाँ पे देखते हैं अब क्या दिया हुआ है। जो इंसान होते हैं वो बहुत अलग अलग लैंडफॉर्म्स में रहते हैं, अलग प्रकार के। उनमें mountains हैं, plains हैं, plateaus हैं, हिल्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी लैंडफॉर्म्स हैं। तो यहाँ पे natural calamities as earthquake, volcanic eruption, storms, flood भी आ जाते हैं और डिस्ट्रक्शन कर देते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पे इरोजन के बारे में एक लाइन दी हुई थी और कुछ दिया ही नहीं था, तो वो बस एक लाइन ही थी, थोड़ा सा और दिया हुआ है उसके बारे में। और अब हम ये बताते हैं, जैसे आप सोचते हो, जैसे हम लोग कभी-कभी कूड़ा ज़मीन पे फेंक देते हैं और सोचते हैं कि ये तो हमारे पूर्वजों की ज़मीन है, इसमें हम कुछ भी करें, पर वो गलत है। वो पूर्वजों की ज़मीन नहीं होती। उस ज़मीन को अगर हम गंदा करते हैं,
भविष्य के लोगों से हमने वो रखा हुआ होता है उधार। तो इसलिए हमें कभी भी पॉल्यूशन ज़रा अपनी मर्ज़ी से नहीं करना चाहिए और हमें अर्थ के पॉल्यूशन को कम करने का ट्राई करना चाहिए।
हाँ, और अगर ऐसे ही चलता रहेगा जो जो आगे फ्यूचर के लोग होंगे उनके लिए रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो गाइज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ एक और बार कि इस वीडियो को लाइक करें अगर आपको पसंद आया, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी। और जो मैंने आपसे थोड़े बहुत क्वेश्चन पूछे थे बीच में, उसके आंसर कमेंट में भी दिए दे दीजिए। अगर सही होगा हम उसे लाइक भी करेंगे और आप उसका आंसर भी बताएंगे आपको। और उसके बाद फिर मैं एक और इंफॉर्मेशन बता दूं।